जय जिनेन्द्र बंधु, अभिनंदन है आप सभी का कार्यक्रम समस्या आपकी समाधान हमारा में। बंधुओं, लगातार इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपकी समस्याओं का समाधान तो करते ही हैं, साथ ही आपके प्रश्नों का भी स्वागत करते हैं और कोशिश करते हैं जो आपने प्रश्न पूछे हैं उसके उत्तर हम बहुत ही ईमानदारी से और सरलता से आपको दे सकें। उन्हीं प्रश्नों में कई सारे प्रश्न हमें ऐसे मिले थे जो लोग जानना चाहते थे कि तंत्र, मंत्र और यंत्र की जो विद्याएं होती हैं वो किस तरीके से हमारे जीवन में कारगर साबित होती हैं। क्योंकि कई बार ऐसा देखा जाता है कि जब हम किसी भी पंडित या शास्त्री से जाके पूछते हैं कि हमारे घर पे किसी ने कुछ करा दिया है, तो उनके द्वारा हमें एक यंत्र दिया जाता है और वो कहते हैं इसे हमने लाखों मंत्रों द्वारा अभिमंत्रित किया है जो आपकी रक्षा करेगा। क्या है ये यंत्र, किस तरीके से ये हमारे जीवन में कारगर साबित होता है, और यदि हम बात करें तंत्र, मंत्र और यंत्र की विद्याओं को तो इनका अर्थ क्या है, ये किस तरीके से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, जानेंगे इस कार्यक्रम के माध्यम से। तो एक चीज मैं आपको यहाँ पर क्लियर करना चाहूंगी, जब आपके इस प्रश्न को गुरुजी ने सुना तो उन्होंने कहा क्यों ना जहां पर इसकी क्रियाएं होती हैं हम वहीं पर अपने दर्शकों को लेके चलते हैं। तो परम पूज्य आपके और हमारे न जाने कितने world record holder Pandit Ajit Shastri ji Guruji सीधे उस स्थल पे गए जहां पर इन सब चीजों की क्रियाएं चल रही थी। तो चलिए सीधे आपको भी जोड़ते हैं सीधे गुरुजी के साथ और गुरुजी आपको बताएंगे तमाम जानकारी, तमाम चीजें विस्तार से। तो चलिए सर्वप्रथम अभिनंदन करते हैं गुरुजी का। गुरुजी बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस भव्य कार्यक्रम में। जय जिनेन्द्र।
बहुत बहुत धन्यवाद डेजी मैम, जो आपने मुझे अवसर प्रदान किया कि आज मैं लाइव लोगों को दर्शन करा सकूं। बहुत दिनों से सुन रहे थे कि विश्व का सर्वाधिक बड़ा यंत्र भक्तामर जी का। दूसरी बात ये चल रही थी कि ऐसा सवा करोड़ महामृत्युंजय मंत्रों से अभिमंत्रित है भक्तामर महायंत्र। बहुत सारी चर्चा का विषय बना हुआ था। और वास्तव में मैं दावे और चैलेंज के साथ कहता हूं, कई बार उस बात को दावे और चैलेंज और विश्वास के साथ कह चुका हूं कि जो इस यंत्राज के दर्शन करने एक बार एक बार एक बार एक बार एक बार जीवन में आता है, वह जीवन में कभी पीछे मुड़कर नहीं देखता है। जी हां मित्रों, आज हम विश्व का सबसे बड़ा भक्तामर क्लिनिक में है, जो कि रायपुर स्थित भाटा गांव में स्थित है।
इस यंत्र की महिमा मैं अपने शब्दों से बखान नहीं कर सकता हूं। पूरे हिंदुस्तान के लोग यहां पर आते हैं, हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान के बाहर Dubai, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, America, Japan, London, कई देशों से लोगों ने यहां करके दर्शन किए और मात्र दर्शन नहीं किए, दर्शन के बाद जो उन्होंने अतिशयकारी लाभ यहां से प्राप्त किया है वह लाभ अद्वितीय अविश्वसनीय है। मित्रों, ये भक्तामर धाम, यहां पर अगर आप एक दिन की शांति धारा करवाना चाहते हैं तो मात्र इक्कीस सौ रुपए की चार्ज राशि यहां पर रखी गई है। इक्कीस सौ रुपए में आप एक दिन की शांति धारा करवा सकते हैं। इसका गंधोदक आप तक पहुंचाया जाएगा और जिस व्यक्ति के नाम से शांति धारा होती है उसका नाम यश कीर्ति सम्मान चारों ओर फैलता है, उसके सारे कष्ट भय उपद्रव दूर होते हैं। दूसरी बात, हमारे यहाँ की एक और खास बात है, वो है हमारे यहाँ का ये जो डिब्बा दिख रहा है आपको, इसे हम बोलते हैं द्वादशांग प्रासुक धूप। ये द्वादशांग प्रासुक धूप जो कि भक्तामर के 48 काव्यों के 48 काव्यों की जो अलग-अलग धूपें दी गई हैं, उन सारी धूपों का समागम मिश्रण हमने इसमें डाल रखा है। और जब जब घर में इसको जलाते हैं तो उसका कैसी भी आदि व्याधि वह दूर होती है। इसको अंगार में आप जब जलाते हैं, उसकी धूप की जब धुआं चारों ओर फैलता है तो आपके जो बच्चा जिसका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है उसका पढ़ाई में मन लगता है। यश नाम सम्मान नहीं मिल रहा है वह मिलता है। संतान की दिक्कत आ रही वह मिलता है। प्राकृतिक आपदा आ रही है उससे दूरी मिलती है। घर में किसी प्रकार का बंधन दोष है वह दूर होता है। और तो और इसमें किसी भी प्रकार की आपकी कोई भी बड़े से बड़ी जलोदर बीमारी हो जैसा हो, उदयभूत भीषण जलोदर भार भोगना, सोच्याम दशा मुपगता सुत जीवता सा, त्वद पाद पंकज रजो मृत दिग्ध देहा, मर्त्या भवंति मकर ध्वज तुल्य रूपा। इस यंत्रराज के मात्र दर्शन करने से कैसी भयावह से भयावह बीमारी हो इसकी करने से दूर होती। इस धूप की आहुति अगर करने से अनेकों लाभ। और सबसे बड़ी बात, आज की डेट में कोरोना काल चल रहा है, बैक्टीरियाज बहुत उत्पन्न हो रहे हैं। इस धूप की धुआं खेने से सारे बैक्टीरियाज भी दूर होते हैं। मैं निवेदन कर दूं आप सबसे, भगवान जिनेंद्र पुरुष यही मंगल कामना मैं रोज करता हूं कि विश्व में शांति हो, विश्व का कल्याण हो, देश में अराजकता, भ्रष्टाचार, अत्याचार, अनाचार, बलात्कार जैसी बड़ी बड़ी लोग घटनाएं घट रही हैं वो सारी दूर हो, शांत हो। और यंत्राज के समक्ष में हमेशा यही मंगल कामना करता हूं कि हे यंत्राज, जीवन में आ रहे लोगों के कष्ट भय उपद्रव को दूर करें। हे देवादिदेवादीश्वरादिनाथ भगवान, जिस प्रकार से आचार्य भगवंत मानतुंग स्वामी ने आपकी आराधना की और एक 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 करके अड़तालीस ताले तड़ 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 करके टूट गए, ऐसे ही जीवन में लोगों की आ रही आपदा विपदा अड़तालीस से ज्यादा विपदा नहीं होती है, वह विपदाएं भी तड़ तड़ करके टूट जाए, लोगों के कष्ट भय उपद्रव दूर हो जाए, लोगों की परेशानियां दूर हो जाएं, लोगों की समस्याएं दूर हो जाएं, लोगों को सुख शांति समृद्धि प्राप्त हो। यह कामना निरंतर अनवरत रूप से यहां पर रोज की जाती है। मैं आपको बता दूं, तीन सौ पैंसठ दिन अनवरत रूप से यहां पर ये सारी सामग्री पूजन की जो आप देख रहे हैं ये अभिमंत्रित होती हैं। इनको अभिमंत्रित करने के पीछे एकमात्र उद्देश्य, एकमात्र रीजन होता है कि जो हमारे लोग हैं उन तक बहुत अच्छी वस्तु पहुंच सके, मंत्रित पहुंच सके। और उन सबसे बड़ी बात है कि लोग मिथ्यात्व की ओर जो भाग रहे हैं, मिथ्यात्व से बचें और सम्यक्त्व की ओर आएं, इस भावना को लेकर के ये कार्य किया जाता है। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं, ये विश्व का सर्वाधिक बड़ा यंत्र आप के टीवी चैनल पर दिखाई दे रहा है। यह यंत्राज इतना बड़ा यंत्राज है कि जो कि शायद हिंदुस्तान में कहीं पर भी इतना बड़ा यंत्राज आपको भक्तामर जी का कहीं पर विराजमान नहीं प्राप्त होगा। ये सवा करोड़ महामृत्युंजय से अभिमंत्रित है। दूसरी बात यहां पर मैं आप सबसे कहना चाहूंगा, लोग जहां पर भी है, जहां पर भी है, जहां पर भी है, मात्र आपको एक ऐसा नारियल बाजार वहां से लाना है और इस नारियल को ला करके इस पर अपनी अर्जी की एक पर्ची चिपकाना है मौली धागा से, और आकर के भगवान के श्री चरणों में यहां समर्पित कर देना है। सिर्फ समर्पित करने के बाद जब आपकी कार्य पूर्ण हो जाए तो आप यहां पर हमें फोन से करें, वह अर्जी आपकी खोल दी जाती है। उस धागा को अग्नि में विसर्जित कर दिया जाता है। एक बार, एक बार जीवन काल में मैं कहता हूं सारे तीर्थ बार बार इस यंत्राज के दर्शन एक बार, एक बार दर्शन करने अवश्य आए और दर्शन करके अपने जीवन को पुलकित पावन व पुनीत बनाएं। जिस प्रकार से मित्रों आप देख रहे हैं हमारे पंडित जी लोग बैठे हुए हैं, सारे लोग ध्यान मग्न होकर के जाप कर रहे हैं। कैमरा के माध्यम से, टीवी के माध्यम से आप लोग अनवरत रूप से ध्यान मग्न होकर के जाप कर रहे हैं। यह जाप, यह अनुष्ठान अनवरत रूप से आपकी सुख शांति समृद्धि के लिए की जाती है। यह जाप, यह अनुष्ठान अनंत रूप से आप देख रहे हैं, इतने विद्वान सारे बैठे हुए हैं करके आपके सारी सामग्रियों को अभिमंत्रित करते हैं, पूजन सामग्रियों को मंत्रित करते हैं आपके नाम से, आपके परिवार हैं। मित्रों, मैं पुनः आपसे कहना चाहूंगा कि एक बार यहाँ के दर्शन करके अपने जीवन में बहुत सारे कष्टों को दूर करें। बहुत दिनों से लोगों की बात आ रही थी कि गुरुजी आपने यंत्राज के बारे में बहुत कुछ बता दिया, लेकिन यंत्राज के दर्शन नहीं करवाए। मैं आपको बता दूं, कई बार आते थी छड़ी वाले बाबा है आप, छड़ी की बहुत महिमा है आपकी, वो क्या है? तो आपको बता दूं, ये लाल चंदन की बनी हुई छड़ी हमारी, ये लाल मन, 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 चंदन से जो छड़ी है इससे हम यहाँ पर झाड़ा देते हैं। अभिमंत्रित छड़ी जब यंत्राज से समर्पित होकर के जब आती है और जब आपके सिर पर घूमती है तो आपके सारे कष्ट भय उपद्रव अपने आप दूर हो जाया करते हैं। मैं जनेन्द्र प्रभु से यही मंगल कामना करूंगा कि हे देवादिदेव, जो इस दर्शक इस चीज को देख रहे हैं उनके जीवन में सारे कष्ट भय उपद्रव दूर हों। एक बात जरूर मैं आप लोग से कहना चाहूंगा, सारे लोगों से कहना चाहूंगा, मात्र छह सौ रुपये की एक किलो धूप और सौ रुपये कुरियर चार्ज लेते हैं। छह सौ रुपये की धूप अवश्य अपने घर में बुलवाएं और उसको बुलवा करके उसकी आहुति आप अपने घर में सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ओम ह्रीं अरहम नमो अक्षीण महानसाणम झ्रोम झ्रोम नमः, ओम ह्रीं अक्षीण महानसाणम झ्रोम झ्रोम नमः, ओम ह्रीं अक्षीण महानसाणम झ्रोम झ्रोम नमः। इस मंत्र की आराधना करते हुए सुबह सत्ताईस बार, दोपहर में सत्ताईस बार और रात्रि में सत्ताईस बार इस मंत्र की आराधना अनवरत रूप से करें। इस धूप से आहुति करें तो आपके घर में व्यापार स्थान में कैसा भी बंधन हो, व्यापार में कोई दिक्कत आ रही तो व्यापार स्थान में इसको अनवरत रूप से करें। घर में दिक्कत आ रही तो घर में इस प्रकार से करें। साथ ही साथ आपकी फैक्ट्री, मकान, दुकान है तो अनवरत रूप से फैक्ट्री में चार कोनों में चार दिए जला दें और इस धूप को कोयले पर करना है, ध्यान रखना अग्नि में नहीं करना है। आग जलती हुई होगी तो उसमें जलाओगे तो जल जाएगी ये, लेकिन कोयले में करोगे तो इसकी धूप से धुआं उठेगा, वह धुआं उठाना है। अंगार पर जब धुआं उठेगा तो पूरे वहां का वातावरण गुंजायमान हो जाएगा, सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी, सकारात्मकता घर में प्रवेश कर जाएगी। चलिए मित्रों, अब हम आपको एक बहुत महत्वपूर्ण चीज दिखाना चाहते हैं जो हमारे यहाँ रोजाना ओम ह्रीं अरहम नमो क्षीण महानसाणम झ्रोम झ्रोम नमः स्वाहा की आहुतियां रोज होती हैं। इसका हम रोज अनवरत रूप से हवन करते हैं। वह हवन दिखाते हैं आपको कितना महत्वपूर्ण हवन है। उस हवन में आप लोग विशुद्ध परिणामों से हाथ जोड़ लेना, विशुद्ध परिणामों से भगवान जिनेंद्र प्रभु के प्रति समर्पित हो जाना, उस यंत्र उस हवन में अपने आप को समर्पित कर देना, महसूस कर देना, एक आहुति आप भी उसमें दे रहे हैं, वो सारे कष्ट भय उपद्रव दूर होंगे। ओम ह्रीं अक्षीण महानसाणम झोम झोम नमः। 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 ओम ह्रीं अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मक्खीण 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 महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मक् ह्रीं मक्खीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ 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 ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मक्खीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं अरहं नमो अक्षीण महाणसाणं झों झों नमः।
ॐ ह्रीं मर्हं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। ॐ ह्रीं मरं नमो वक्षीण महानसाणं झों झों नमः। नमः।
तो बंधुओं, देखा आपने किस तरीके से गुरुजी द्वारा एवं वहां पर विराजमान पंडितों द्वारा जो यंत्र आपको प्राप्त किए जाते हैं उन्हें लाखों मंत्रों द्वारा अभिमंत्रित किया जाता है, ताकि आपके जीवन में आ रही विभिन्न प्रकार की बाधाओं का आपको समाधान मिल सके और घर पर बैठकर ही किसी भी प्रकार की दिक्कत, चाहे वो आपके बिजनेस में आ रही हो, बच्चों की पढ़ाई में आ रही हो, विवाह में आ रही हो, ग-, दाम्पत्य जीवन में आ रही हो, हर प्रकार की समस्या का समाधान आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो यदि आप भी गुरुजी के साथ संपर्क करना चाहते हैं और तंत्र मंत्र यंत्र की विद्या को समझना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे ये कारगर साबित होते हैं, तो आप संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार आपको दिखाए जाते हैं। साथ ही साथ आज के इस टेक्नोलॉजी भरे युग में आपको पंडित जी द्वारा सीधे मिलती है हस्तलिखित कुंडली, जिसका सार आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाता है। आपके जीवन में क्या लिखा हुआ है, कैसे कारगर साबित होते हैं, क्या-क्या दिक्कतें होती हैं और उन दिक्कतों का उपाय क्या है, कैसे ग्रह जो आपसे रुष्ट हो गए हैं आपके फेवर में आ जाते हैं। और भी इन्हीं प्रकार की जानकारी आप जानना चाहते हैं, प्राप्त करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार आपको दिखाए जा रहे हैं। आज के लिए इतना है, पुनः होगी मुलाकात अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।